पती की मौत के बाद रेखा किसके नाम का सिंदूर लगाती हैं? इस सवाल का जवाब हर कोई जानना चाहता है वैसे तो हर कोई ये मानता है कि रेखा अमिताब बच्चन के नाम का सिंदूर लगाती है लेकिन अब एक किताब में रेखा के सिंदूर के बारे में ऐसा खुलासा हुआ है जो हर किसी को चौका देगा मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक रेखा दा अंटोल्ड स्टोरी नामक किताब में लेखा कि यासीन उस्मान ने रेखा से जुड़े इस बड़े रहस से परदा उठाया है इसमें यासीन उस्मान ने बताया है कि रेखा अमिताब बच्चन नहीं बलकि अपने से पांच साल छोटे संजे दत के नाम का सिंदूर लगाती है किताब में लिखा गया है कि अमिताब से दूर रहने के चलते और विनोध महरा से शादी तूटने के बाद वो संजे दत के साथ फिल्म जमीन आस्मान की शूटिंग कर रही थी इसी दोरान रेखा संजे के करीब आती गई दोनों को प्यार हुआ और शूटिंग खत्म होने तक उन्होंने शादी कर ली हाला कि दोनोंने इस बारे में किसी को नहीं बताया रेखा और संजे की शादी की भनक सुनील दत्त को लगी तो वो बहुत खफा हुए और उन्होंने संजे की शादी रिचा शर्मा से करा दी इस खुलासे के बाद अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि हमेशा अपने सिंदूर पर चुप रहने वाली रेखा इस पर कुछ बोलती है या नहीं